मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। मित्रों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जनवरी 2024 में पंचक कब से कब तक रहने वाला है। तो जानकारी अगर आपको अच्छी लगे, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों पंचक कब है ये आपको बताना आरंभ करूं मैं, उससे पहले पंचक के बारे में थोड़ा जानना आवश्यक है कि पंचक होता क्या है। नाम तो आपने सुना ही होगा, लेकिन होता क्या है और कब लगता है। जैसा कि आप जानते ही हैं, सभी ग्रहों में सर्वाधिक गतिशील ग्रह जो है वो चंद्रमा है, क्योंकि सभी ग्रहों को सूर्य का चक्कर लगाना होता है, लेकिन चंद्रमा को सिर्फ पृथ्वी का ही चक्कर लगाना होता है। तो ऐसे में चंद्रमा का जो पाथ है, रास्ता है, वो छोटा हो जाता है और तो चंद्रमा जल्दी से एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश कर जाते हैं। लगभग सवा दो दिन में चंद्रमा एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश कर जाते हैं। ऐसे में जब चंद्रमा का आगमन कुंभ और मीन राशि में होता है, यानी कि ग्यारहवें और बारहवें राशि में होता है, तो पंचक का निर्माण होता है। सवा दो दिन और सवा दो दिन, लगभग साढ़े चार दिन का पंचक रहता है। ये एक अशुभ मुहूर्त होता है, इसमें कोई भी प्रकार का नया कार्य आरंभ करने से बचना चाहिए। इसमें अविवाहित लोगों की विवाह की बातें भी वर्जित होती है, मांगलिक कार्य वर्जित होते हैं, नए घर का निर्माण कार्य नहीं करना चाहिए, छत नहीं ढालना चाहिए। पंचक के समय अगर किन्हीं की मृत्यु भी हो जाती है तो उनके अंतिम संस्कार में कुछ विशेष सावधानियां बरती जाती हैं। आइए जानते हैं जनवरी 2024 में पंचक कब से कब तक रहने वाला है। पंचक आरंभ होगा शनिवार 13 जनवरी 2024 को रात्रि के तीन बजकर नौ मिनट से और इसकी समाप्ति होगी गुरुवार 18 जनवरी 2024 को सुबह के सात बजकर उनसठ मिनट पर। चूंकि ये पंचक जो है वो शनिवार से आरंभ हो रहा है, तो ऐसे पंचक को जो कि शनिवार से आरंभ हो, इनको मृत्यु पंचक कहा जाता है। ये बहुत ही मृत्यु तुल्य कष्टदायक पंचक होता है। किसी प्रकार के नए कार्य को करने से इसमें बचना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है कि हर चीज में ही इसकी रुकावट है, कुछ चीजों में हो भी सकता है कार्य, वो आपको आपके एस्ट्रोलॉजर समय समय पर बताते रहते हैं। खास करके वाहन वगैरह तो इसमें बिल्कुल भी नहीं खरीदना चाहिए, नए घर तो बिल्कुल भी नहीं खरीदना चाहिए। तो मित्रों मिलते हैं इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।